कि अपने स्क्रीन पर देख पारे मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप अपने असाइन्मेंट को डाउनोड कर सकते हैं अगले सेशन के लिए तो बहुत ही सिंपल सा और बहुत ही इंपॉर्टन सा वीडियो होने वाला इसको पूरा देखिएगा आपको पुरी ज जनकरी मिल पाईगी लेक्टर स्टार्ट करने से पहले उसके पहले मैं बोलना चाहूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्स्राइब कर लिजिए और बेल एकन दबा दीजिए तक कि आपको मेरे वीडियो की नोटिकेशन वह मिलती रहे तो आज का टॉपिक है हमारा की किस तरीके से आप अपने असाइनमेंस को डाउनूड करेंगे तो बहुत ही सिंपल सा प्रॉसेस आपको करना क्या है आपको हमारे चैनल पर आना है आपको हमारे वेबसाइट पर आना है जिसका नाम है commerce e-partshala.blogspot.com जैसा लिखा हुआ है यह मैंने टाइप करा टाइप करने के बाद मैं सर्च करूंगा नीचे की तरफ अगर आप आएंगे यह हमारा ही है नीचे की तरफ अगर आप आएंगे तो यहां पर आपको एक लिंक देखेगा commerce e-partshala.blogspot.com इसके उपर आपने क्लिक करना है तो हमारा वेबसाइट जो ह आपको डाउनलोड करना है तो आप जाएंगे इगनो quick links में इस quick links में not only assignment हर एक चीज आप पता कर सकते हो इगनो के बारे में आपका assignment कब आ रहा है, आपका book कब आ रहा है, form fill up कब हो रहा है, exam की date sheet क्या है, आपका result कैसा हुआ है, assignment के marks, you know हर एक चीज आप quick links में आगर के check क सकते हो, quick links के उपर आप click करेंगे, एक नया web page खुलेगा इस तरीके से, web page खुलने के बाद आप जैसे ही नीचे की तरफ आएंगे, आपको यहाँ पर बहुत सारे options दिखने वाले हैं, यह भी भी सर्ची कर रहा है, तो रहने truck slow है आई गया है, इसलिए थोड़ी से दिक्कत हो रही है, बट यह रहा, यह आपका आ गया, अब आपको assignment check करना है, assignment download करना है, तो यहाँ देखो, ignore assignments related quick links, आपको assignment download करना है, यहाँ click करेंगे, become assignment download करना है, हिंदी के यहाँ, English के पर, और assignment submission का status check करना है, यहाँ पर, तो assignment अभी आपको download करना है, तो click है, फिर आपने click किया, थोड़ा से network slow है, इसलिए ऐसी दिक्कत हो रही है, अधरवाई अशा होता नहीं है, suppose आपको m.com का download करना है, तो m.com के उपर आप click करेंगे, यह देखिए, m.com के उपर आपने click किया, m.com English, m.com Hindi, यह page आपका खुल गया, यहाँ पे भी देखो, assignments मैंने starting में click करा था, यह assignments आपके सारे के सारे course के available हो गये, आपको m.com पे download करना है, यहाँ जाना है, m.com F&T करन है, यहाँ करना है, जो भी course आप कर रहेगा, आप यहाँ से बहुत ही आसानी से download कर सकते हो, तो इस तरीके से आप assignments अपने download कर सकते हो, अपने examination के point of view से, जब भी आपको exam देना होगा, उसके पहले का assignment आपको submit करना होता है, so this is how you can download your assignment, किसी भी तरह confusion, अगर आपको, आपक अपना ख्याल रखिए, bye, thank you